दोस्तों, अक्सर हम ग्लोबल वार्मिंग यानी पृथ्वी के बढ़ते हुए तापमान के बारे में सुनते हैं और हम ये खुद पर भी महसूस कर पा रहे हैं कि प्रतिवर्ष सर्दी कम और गर्मी अधिक बढ़ती जा रही है। वैज्ञानिक इसकी वजह जीवाश्म ईंधन यानी कोयला, पेट्रोल और डीजल आदि के जलने से निकलने वाली गैसों को बताते हैं। ग्लोबल वार्मिंग से होने वाले नुकसान और बढ़ते तापमान पर आपको यूट्यूब पर ही अनेकों वीडियो मिल जाएंगी। ज़्यादातर इन वीडियोज़ में पृथ्वी के बढ़ते तापमान के बाबत अठारहवीं शताब्दी से अब तक हुए अध्ययन ही सम्मिलित किए गए हैं, परंतु आज के इस वीडियो से जुड़कर हम पृथ्वी के निर्मित होने से लेकर वर्तमान तक के तापमान पर चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों, हम जानते हैं कि पृथ्वी पर सभी जगह एक समान तापमान नहीं है। कहीं रेतीले मरुस्थल है तो कहीं बर्फीले पहाड़। इसलिए हमें पृथ्वी के तापमान का अध्ययन करने के लिए पूरी पृथ्वी का औसतन तापमान जानने की आवश्यकता पड़ेगी और इसके लिए पृथ्वी के अलग-अलग हिस्सों के तापमान का अध्ययन आवश्यक है। वर्ष 1714 में डच भौतिक वैज्ञानिक डैनियल गैब्रियल फ़ारेनहाइट ने पारे वाला थर्मामीटर बनाया था और वर्ष 1850 से भूवैज्ञानिक लगातार पृथ्वी का औसतन तापमान रिकॉर्ड कर रहे हैं। परंतु वर्ष 1850 से पहले पृथ्वी का औसतन तापमान क्या रहा होगा, वैज्ञानिक आज इसका भी पता लगा सकते हैं। भला वैज्ञानिकों के पास ऐसी कौन सी तकनीक है जिससे उस बीत चुके कालखंड के तापमान को भी जाना जा सकता है जिस कालखंड में इंसानों का कोई अस्तित्व ही नहीं था। असल में वैज्ञानिक आज से हजारों, लाखों या करोड़ों वर्षों पहले का पृथ्वी का तापमान पता लगाने के लिए मोटी बर्फ की चादर में छेद करते हैं। आपने देखा होगा कि जब बर्फ आसमान से ज़मीन पर गिरती है तो वो बर्फ रुई के समान हल्की होती है, क्योंकि इस बर्फ में बेहद अधिक मात्रा में हवा भरी हुई होती है। ज़मीन पर बर्फ की मोटी चादर बिछ जाने से भारी दबाव के कारण इस बर्फ से हवा अलग होने लगती है, परंतु यह हवा पूर्ण रूप से कभी भी बर्फ से अलग नहीं होती, बल्कि कुछ मात्रा में हवा बर्फ के अंदर ही बनी रहती है। वैज्ञानिक सदियों से जमी हुई बर्फ की परत में छेद करके बर्फ का एक खंड अलग करते हैं और इस खंड को प्रयोगशाला में पिघलाकर उसकी गैसें बाहर निकालते हैं। इन गैसों के अध्ययन से ही प्राचीन समय के तापमान को जाना जाता है, क्योंकि अलग-अलग गैसें अलग-अलग मात्रा में गर्मी को अपने भीतर सोख सकती हैं। उदाहरण के लिए ऑक्सीजन की तुलना में कार्बनडाई ऑक्साइड कहीं अधिक गर्मी सोखती है, यानी इन गैसों के आइसोटोप्स की मौजूदगी के अनुपात से अतीत के तापमान की गणना की जा सकती है। ये तरीका बिल्कुल सही तो नहीं हो सकता, परंतु इस तरीके से सही के बहुत करीब जाया जा सकता है। हालांकि पृथ्वी पर वर्तमान में पाए जाने वाले बर्फ के विशाल ग्लेशियर मात्र 10 लाख साल पुराने ही हैं, तो वैज्ञानिक पृथ्वी का 10 लाख सालों से भी पहले का तापमान भला किस तरह से पता करते हैं। वस्तुतः इसके लिए हमें समुद्रों की मदद लेनी होती है। असल में समुद्र में पाए जाने वाले एक एकल कोशिकीय जीव की, ये जीव अपने चारों ओर एक खोल का निर्माण करता है जिसमें बेहद बारीक छिद्र होते हैं। इन छिद्रों के भीतर हवा कैद हो सकती है। जब ये जीव मर जाता है तो भी इसके खोल के अंदर हवा कैद ही रहती है। वैज्ञानिक लैब में इस मरे हुए जीव के खोल में कैद हवा का ही अध्ययन करके उस जीव के समय का तापमान पता लगा सकते हैं। बस उन्हें ऐसे बेहद प्राचीन खोल ढूंढने पड़ते हैं। वैसे आपको जानकर हैरानी होगी कि इन तरीकों से हमारे वैज्ञानिकों ने पृथ्वी के पिछले 50 करोड़ वर्षों के औसतन तापमान का ग्राफ बनाने में सफलता प्राप्त की है और यह ग्राफ कुछ चौंका देने वाले आंकड़े हमारे सामने प्रस्तुत करता है।
दोस्तों, पृथ्वी के औसतन तापमान में पिछले 50 करोड़ वर्षों में बेहद अधिक बदलाव आए हैं। पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा औसतन तापमान 90 डिग्री फ़ारेनहाइट यानी करीब 32 डिग्री सेल्सियस रहा है। वहीं सबसे कम औसतन तापमान 50 डिग्री फ़ारेनहाइट अथवा 10 डिग्री सेल्सियस रहा है। यदि वर्तमान की बात करें तो वर्तमान में पूरी पृथ्वी का औसतन तापमान 60 डिग्री फ़ारेनहाइट यानी 15 डिग्री सेल्सियस से थोड़ा ज़्यादा है। मतलब देखा जाए तो ऐसा नहीं है कि वर्तमान में पृथ्वी सबसे अधिक गर्म है। अतीत में ज़्यादातर समय पृथ्वी वर्तमान की तुलना में अधिक गर्म ही रही है। शुरुआत में यह सबसे ज़्यादा गर्म थी, जिसका कारण था पृथ्वी का निर्माण। हम जानते हैं कि अपने जन्म के समय पृथ्वी पर चारों ओर पिघला हुआ लावा फैला हुआ था। फिर धीरे धीरे पृथ्वी ठंडा होना शुरू हुई। वैज्ञानिकों के अनुसार आज से 45 करोड़ साल पहले जब पृथ्वी की ज़मीन पर पेड़ पौधे उगने लगे तो पृथ्वी का तापमान तेज़ी से घटने लगा, क्योंकि पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड को सोखते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं, जिससे पृथ्वी पर कार्बन डाइऑक्साइड में कमी आई और पृथ्वी ठंडी होने लगी। लेकिन हम ये भी देख सकते हैं कि ठंडी होने के बाद एक बार फिर से पृथ्वी के तापमान में बढ़ोतरी हुई। इसका कारण पृथ्वी के गर्भ में चलने वाली टेक्टोनिक्स प्लेट्स की टक्कर है। इस टक्कर में पृथ्वी पर ज्वालामुखी फूटे, जिस कारण अधिक मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड एवं सल्फर डाइऑक्साइड जैसी गैसें पृथ्वी के गर्भ से निकली। साथ ही पृथ्वी पर गिरने वाले उल्कापिंड भी पृथ्वी का तापमान बढ़ाने में सहायक रहे। उदाहरण के लिए आज से करीब साढ़े छः करोड़ सालों पहले जिस उल्कापिंड के गिरने से डायनासोर मारे गए थे, उस समय पृथ्वी का औसतन तापमान 26 डिग्री सेल्सियस तक जा पहुँचा था। हालाँकि यदि हम इस ग्राफ को नज़दीक से देखें तो और भी अधिक हैरान कर देने वाले डाटा दिखाई पड़ते हैं। यदि हम पिछले साढ़े छः करोड़ सालों और आज के समय के बीच में तुलना करें तो पता चलता है कि पृथ्वी का तापमान तो बढ़ने की बजाय उल्टा कम हो रहा है। और जब हम इस ग्राफ को और भी करीब से देखते हैं, यानी मात्र पिछले आठ लाख सालों का ही इतिहास देखें, तो हमें ये ग्राफ कुछ इस तरह से दिखता है। इस ग्राफ में हमें पृथ्वी का तापमान लगातार बढ़ता और घटता हुआ दिखाई दे रहा है। दरअसल ऐसा पृथ्वी पर आते जाते रहने वाले हिमयुगों के कारण है। जब भी पृथ्वी पर कोई हिमयुग आता है तो पृथ्वी का तापमान तेजी से गिरता है। वहीं हिमयुग बीतने के पश्चात पृथ्वी वापस फिर से गर्म होने लगती है। जलवायु वैज्ञानिकों की माने तो अभी भी हमारी पृथ्वी हिमयुग के अंतिम चरण में है। वैसे एक बहुत बड़ा सवाल ये भी है कि आखिर पृथ्वी पर हिमयुग किन कारणों से आते हैं। हिमयुग आने के कारणों को समझने के लिए आपको milankovitch cycles को जान लेने की आवश्यकता पड़ती है। milankovitch cycles समय समय पर ब्रह्मांड में सूर्य के साथ तैरती पृथ्वी और पृथ्वी के अक्षीय झुकाव में आए परिवर्तनों की ही व्याख्या है। इस बारे में एक विस्तृत वीडियो इस चैनल पर पहले से ही मौजूद है, जिसका लिंक आपको यहाँ क्लिक करने से या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों, हमारी पृथ्वी अपनी धुरी पर साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है, जिस कारण मौसम परिवर्तन होता है, परंतु पृथ्वी का यह झुकाव स्थिर नहीं है। वैज्ञानिकों का कहना है कि करीब चालीस हजार सालों के दौरान पृथ्वी बाईस दशमलव एक डिग्री से लेकर चौबीस दशमलव पाँच डिग्री तक के झुकाव परिवर्तन से गुजरती है। जब पृथ्वी अधिक झुकती है तो सूर्य की गर्मी पृथ्वी पर सीधी नहीं पड़ पाती, जिस कारण सर्दियाँ अधिक लंबी होने लगती है और बारिश के मुकाबले बर्फबारी अधिक होना शुरू हो जाती है। लंबे इलाके में फैली इस बर्फ से टकराकर सूर्य की गर्मी अधिक मात्रा में अंतरिक्ष में परावर्तित होने लगती है और पृथ्वी और भी तेजी से ठंडा होना शुरू हो जाती है। आप इस ग्राफ में हर एक लाख साल बाद पृथ्वी के तापमान में आए इन परिवर्तनों को देख सकते हैं। ये परिवर्तन पृथ्वी के झुकाव में आए बदलाव का ही परिणाम है। दूसरी ओर यदि हम पिछले बाईस हजार सालों का ग्राफ देखें तो पाएंगे कि हम हिमयुग से धीरे धीरे बाहर आ रहे हैं। आज से करीब 11,700 साल पहले होलोसीन काल शुरू हुआ, जिस काल में पहला पिरामिड पृथ्वी पर बना और इंसानी सभ्यता ने रफ्तार पकड़ी। अगर हम सिर्फ 1850 से 2020 के समय के मध्य में पृथ्वी के तापमान का ग्राफ देखें तो पाएंगे कि इस दौरान पृथ्वी के तापमान में कोई विशेष बदलाव नहीं आया, परंतु मानव की औद्योगिक क्रांति के बाद यह तापमान बहुत ही तेजी से बढ़ा है। सिर्फ पिछले 70 सालों में पृथ्वी का तापमान करीब डेढ़ डिग्री सेल्सियस बढ़ चुका है, जबकि milankovitch cycles द्वारा डेढ़ डिग्री तापमान बढ़ने में हजारों वर्षों का समय लग जाता है। इसका सीधा अर्थ है कि पहले से ही हिमयुग से बाहर आती पृथ्वी गर्म होती जा रही थी, परंतु इंसानों द्वारा फैलाए गए प्रदूषण ने गर्म होती पृथ्वी की रफ्तार कई गुना बढ़ा डाली। वर्ष 1950 से शुरू हुए अध्ययनों में यह पाया गया है कि पृथ्वी के ध्रुवों की बर्फ लगातार सिकुड़ रही है। ये बर्फ ही बड़े पैमाने पर सूर्य की गर्मी को अंतरिक्ष में परावर्तित करती है, यानी जैसे जैसे ध्रुवों पर बर्फ कम होगी वैसे वैसे पृथ्वी पर और अधिक गर्मी होगी। 2021 में हुए नए अध्ययनों के अनुसार इंसानों की गतिविधियों के कारण पृथ्वी का वायुमंडल, जमीन और समुद्र सबके सब गर्म होते जा रहे हैं। पहले ही हिमयुग से बाहर आती पृथ्वी के बढ़ते तापमान की गति को इंसानों द्वारा मानो पंख लगा दिए गए हैं। एक वैज्ञानिक अनुमान के मुताबिक आने वाले मात्र पाँच वर्षों में ही पृथ्वी के तापमान में और डेढ़ डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी होने की संभावना है। पूर्व में हुए शोध ये बताते थे कि शताब्दी के अंत तक ध्रुवों की बर्फ पिघल चुकी होगी, परंतु ताज़ा निष्कर्षों से पता चलता है कि शायद आने वाले पचास सालों में ही ध्रुवों पर मौजूद यह विशाल बर्फ का भंडार समाप्त हो चुका होगा और पृथ्वी के औसतन तापमान में पाँच डिग्री सेल्सियस तक की बढ़ोतरी हो जाएगी। उसके बाद जो स्थिति बनेगी वो भयानक होगी। पिघली हुई ध्रुवों की बर्फ का पानी समुद्रों में मिलेगा, जिससे समुद्रों का जलस्तर सत्तर मीटर तक बढ़ चुका होगा, यानी समुद्री किनारों पर बसे शहर डूब चुके होंगे। वहीं अत्यधिक गर्मी के कारण समुद्रों से दूर का मैदानी इलाका भी रहने लायक नहीं रहेगा। शायद फिर सभी को रहने के लिए पहाड़ों की ओर भागना होगा और इतनी बड़ी जनसंख्या की जरूरत पहाड़ों से पूरी नहीं की जा सकती। यानी हमारे आने वाली पीढ़ियों का भविष्य बेहद कठिनाइयों से भरा हुआ होगा। जो प्रलय अभी हजारों वर्षों बाद आनी थी, हमारे द्वारा फैलाए गए प्रदूषण की वजह से वो प्रलय अब ज़्यादा दूर नहीं दिखती और इसके दोषी हम सब हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।